सब्सक्राइब कीजिए Saral shiksha चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो फ्रेंड्स, अगर आपके मोबाइल में कोई प्राइवेट वीडियो है जो कि आप किसी को दिखाना नहीं चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो लॉक करके रखे ताकि कोई देख ना सके, तो वो आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं। उसके लिए आप कोई एक्स्ट्रा सा ऐप्स डाउनलोड करने का ज़रूरत नहीं है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल के किसी भी वीडियो को कैसे प्राइवेट यानी कि लॉक करके रख सकते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं जीत, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो अगर आपको भी इस छोटा सा ट्रिक के बारे में जानना है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चले वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि फ्रेंड्स 90% लोग MX player को यूज़ करते हैं वीडियो देखने के लिए, लेकिन सभी को पता नहीं है कि MX player में ऐसा एक फीचर दिया गया है जिसके मदद से आप किसी भी वीडियो को लॉक करके रख सकते हैं यानी कि प्राइवेट करके रख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करना होगा और ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपका जो MX player है यहाँ पर टाइप करके उसको अपडेट कर लेना है। मैंने ऑलरेडी अपडेट कर लिया है तो मैं यहाँ पर MX player को ओपन कर देता हूँ। और ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर लेफ्ट साइड में 3 लाइन का ऑप्शन, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं private folder का एक ऑप्शन आ गया है, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और नीचे यहाँ पर प्लस का एक आइकॉन आ जाएगा, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर बहुत सारा फोल्डर आ जाएगा जो कि आपका वीडियो का फोल्डर है। आप यहाँ पर कोई भी एक फोल्डर ओपन कीजिए और ओपन करने के बाद आप जो कोई भी video hide करना चाहते हैं यानी कि लॉक करके रखना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कीजिए। और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर नीचे ऐड now पर क्लिक करना होगा। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं क्रिएट पिन, यानी कि अगर आप फर्स्ट टाइम कोई भी वीडियो लॉक करके रखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर पिन क्रिएट करना होगा जो कि आपका पासवर्ड होगा। तो मैं यहाँ पर कोई भी एक पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम कोई भी वीडियो यानी कि private folder में लॉक करके रखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर ईमेल एड्रेस भी टाइप करना होगा। तो मैं भी यहाँ पर ईमेल एड्रेस टाइप कर देता हूँ। तो ईमेल एड्रेस टाइप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो भी वीडियो सिलेक्ट किया था वो यहाँ पर लॉक फोल्डर में आ गया है। तो इस तरह से आप लॉक करके रख सकते हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ से जो भी वीडियो था वो हाइड हो गया है यानी कि लॉक हो गया है। तो वो देखने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर 3 लाइन पर क्लिक करना होगा और उसके बाद private folder में क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड टाइप करना होगा जो कि थोड़ी देर पहले आपने क्रिएट किया था। तो मैं यहाँ पर पासवर्ड टाइप कर देता हूँ और टाइप करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ओपन हो गया है। तो आप यहाँ पर क्लिक करके वो जो वीडियो है वो आप इस तरह से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप कोई भी वीडियो को हाइड कर सकते हैं, यानी कि लॉक करके रख सकते हैं। अगर इसको अनलॉक करना है तो फिर सेम प्रोसेस करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर पासवर्ड टाइप करना होगा और यहाँ पर जो भी वीडियो हाइड किया है यानी कि लॉक करके रखा हुआ है उसको लॉन्ग प्रेस करना है। अगर आपको इसको अनहाइड करना है यानी कि अनलॉक करना है तो लॉन्ग प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अनलॉक का एक ऑप्शन आ गया है आइकन। तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा और उसके बाद अनलॉक पर क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद वो जो वीडियो है यहाँ पर आ गया है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आप किसी भी वीडियो को private folder में लॉक करके रख सकते हैं, उसके लिए कोई एक्स्ट्रा सा ऐप्स का ज़रूरत नहीं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.